हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मैं चैनल, मैं हो जोती कुछ नई जानकारी देना चाहती हूँ तो आप देख सकते हैं, यह जल ड्रॉप है तो यह जो आजकल करोना वारेस हमारे विश में फैला हुआ है हमारी वेजिटेबल्स होती है, पानी होता है तो उसमें हम लोग इसको यूज करते हैं तो यह जल ड्रॉप लिखा हुआ है, यह पानी के लिए यूज किया जाता है और आप देख सकते हैं, इसमें लिखा है एई यूनिक वार्टर डिसिन्फेक्टेंट तो जो वार्टर के लिए जो जितने वी इसमें वार्टर में वेक्टिरिया, वार्टर जो भी विशाडू होते हैं उन सब को यह मारता है तो देखें, मैं आपको बताना चाहूंगी कि आप जो वेजिटेबल्स, सबजीयां हो या पानी हो जिनक्या आरो लगा है, तो उनको तो कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर आप चाहें, तो आरो के पानी में भी इसको यूज कर सकते हैं और जो नलका पानी आता है, और जिनक्या आरो नहीं लगा हुआ है वो पीने के पानी में इसको यूज कर सकते हैं और सबजिया वाश करने में भी इसको यूज कर सकते हैं तो फ्रेंड्स में आपको बताना चाहूंगे कि ये आता है 100 ml में आप देख सकते हैं यहाँ पे 100 ml हाँ पे प्राइस दी हुई है 65 रूपीज तो मेरे पास बड़ी बॉटल है इसमें छोटी बॉटल भी आती है वह शायए 30 रूपीज ऐसा ही कुछ उसका प्राइस होगा उसमें छोटी बॉटल भी आप ले सकते हैं और यह आपको मार्केट में जो मेडिकल स्टोर होता है वहां पर इसली आपको मिल जाएगा तो आपको बाहर से वेजटेवल्स आती हैं तो मैं उसमें यूज करती हूँ तो मैंने कहां आपके साथ क्यों ना शेयर किया जाए तो फ्रेंट्स इसके क्या फायदे हैं सोडियम हाइपोख्लोराइट है वह चार से पांच परसेंट इसमें होता है और जो कलर है वह पील यलो लाइट ग्रीनिश है और जो डोज है इसकी डोज कैसे यूज करनी है आपको तो आपको इसमें दिया गया है एड़ 3 अपन 4 ड्रॉप्स इन एबाउट 10 लीटर वाटर तो आपको एड़ करनी है 3-4 ड्रॉप 10 लीटर वाटर में आप 10-15 लीटर पानी लीजिए और उसमें 3-4 ड्रॉप डाल दीजिए और जो 1000 लीटर वाटर होता है जो 1000 लीटर की टंकी होती है आपके पास 1000 लीटर का आपके पास अगर उपर टैंक है या पानी पीने का आप य और इसके क्या-क्या फायदे होते हैं, तो जो sodium hypochloride होता है, वो किसलिए यूज होता है, तो friends, यह हमारा liquid form में आता है, यह liquid chemical है, और इसे bleach के तोर पर इस्तमाल करते हैं, और इसके काफी फायदे होते हैं friends, तो जो हमारा दूशित जल होता है, जो बाहर का पानी होता है, जो तो होता है तो आप उसमें इसको यूज कर सकते हैं ये दूशित जल को साफ करता है और दाग ढब्बे हटाने में भी इसका यूज होता है और घरों को जो जीवाडों मुक्त करने के लिए भी यूज किया जाता है और इसको बेजिटेवल में कैसे यूज करते हैं तो चली फ् और यह क्लीन मैंने पानी लिया हुआ है यहां पर तो यह आधा वाल्टी मैंने पानी लिया हुआ है तो इसमें सारे बेजिटेबल डाल दूँए दिखिए मेरे पास सारी सब्जिया है यह आलू है इनको भी डाल दूँए जहां तब हो सके आप बाहर से सब्जियों लाते हैं तो बाहर ही आप सब्जियों को पहले वाश कर लें अंदर ले जाने से पहले यह मेरे पास यह हरी सब्जी भी है यह मैंने इसमें डालती हैं कुछ हरी मिर्ट है इनको भी मैंने डाल दिया है और इनको अच्छी से धूले लें देखिए मैं अच्छी के धूल लेती हूँ पहले हमको साप पाने में दूना है मैं अच्छी से क्लीन करने गी क्लीन कर कि इनको सब्जी और सब्जी लुगी कर contributor को तो Present यहाँ पर मैं सारी क्लीन करें दूना इनको अच्छी अच्छी यहाँ के अच्छी भी रहा साप यह वह दूना थिनित्यम किसन्ट बढसेbasisSt tumor 7 च्छीरों मेरे इस पाली को यहां में नहीं कर लिया है , तो मेरे पाँस यहां पाथ रती आधी बाल्टी ले लिया थे Agh आपको याद रखना है, जो 15 लीटर पानी है, मैंने उसी कॉंटिटी में लिया है, मेरे बाल्टी में मेजरिंग दी हुई है, काफी बाल्टी मेजरिंग थी, तो मैंने 15 लीटर पानी ले लिया है, तो समझो, आप एक बाल्टी से, मतलब आपको आदी बाल्टी करीब पानी ल यहां पे मैं सारी वेज़ेटेवल डाल दूँगा, इसी तरह सारी अपनी सबजियों को धूती हूँ, आप चाहे तो यह प्रोसेस किचिन में भी कर सकते हैं, मैं आप इसको ढग देती हूँ, आप देख सकते हैं, तो आपको दिखाई दे रहा होगा, मैंने यहां पे सारी सब को निकालोंगी तो चले फ्रेंट इसको छोड़ देते हैं आदा घंटे के लिए और ढग देते हैं आप चाहे तो यही प्रोसेस किचिन में भी कर सकते हैं आपके पाथ थोड़ी सब्जिया है तो आप किसी भी बरतन में पानी थोड़ा से लेके एक गुन डॉप डाल सकते हैं और सारी सब्जियों को आदा घंटी के लिए छोड़ दें फिर वाश करके आप उसको चलने में निकाल लें तो देखे अभी मेरा आदा घंटा हो गया है तो मैं अभी सारी बेज़ेटेबल्स को निकाल लूँगी टप में बतन में तो मैं यहां पर टपका यूज कर दियू करती मेरी सब्जियां थोड़ी जादा हैं तो अभी मैंने यहां जो पानी था वो मैंने हटा दिया है और दूसरी बाल्टी में मैंने क्लीन पानी ले लिया है मैंने आदी बाल्टी ले लिया है क्योंकि जो हम लो ने जल डॉप डाला था उसमें थोड़ी सी इसमेल भी आती तो देखिए मैंने सारी वेजिटेबल को निकाल लिया है ये पानीवी मैं गार्डन में डाल दूंगी और आप ऐसे ही छोड़ दूंगी एक घंटेक लिए ताकि जो उमारा पानी है सारा निकल जाए फिर मैं इसको कपड़ी से पोश कर और फिर मैं इसको सुखाके यूज करत तो देख सकते हैं आप friends मैने किस तरह सारी vegetable को wash कर लिया है हमारी vegetable बहुत अच्छी wash हो गई है मैं इसलों सारी vegetable को wash करती हूं तो आप यह इसलों प्रोसेस कर सकते हैं तो चले friends मिलते हैं next वीडियो में